हमारे YouTube channel exam facts पर आपका स्वागत है। आज की इस, इस वीडियो में हम बताएंगे आपको SSC MTS document verification के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है। तो यहाँ पे एक नोटिस है, इसमें हम बताएंगे आपको। सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये डॉक्यूमेंट आपके साथ होना चाहिए। इसके बाद जो दूसरा डॉक्यूमेंट होना चाहिए वो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक पिछड़ा वर्ग, भूतपूर्व सैनिक या विकलांगता संबंधी प्रमाण पत्र। किसी भी प्रकार का अगर आप आरक्षण ले रहे हैं तो उस आरक्षण से संबंधित आपके पास सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अगर आपने ईडब्ल्यूएस से आवेदन किया है तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप दिव्यांग श्रेणी में आते हैं तो विकलांगता प्रमाण पत्र लेके जाएंगे। इसके बाद आप अपना जो है कोई भी एक आईडी कार्ड लेके जाएं, जैसे Aadhaar card, voter ID, PAN card या ड्राइविंग लाइसेंस। तो आप अपना आधार कार्ड इसमें लेके जाएं। इसके अलावा आप जो है पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो लेके जा लेके जाएंगे, जिसमें कम से कम आप छः पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो रख सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट जो है बहुत ज़रूरी हैं। आप इसके साथ अपना एडमिट कार्ड जो document varification का है उसको लेके जाएं। और आपको बता दूं कि इसके लिए जितने भी सर्टिफिकेट हैं उनकी आप कम से कम तीन सेट बना लें। आप सभी सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी करवा के तीन सेट बना सकते हैं और ये आप लेके जाएंगे तो आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इससे संबंधित अन्य जानकारियाँ आपको मिलती रहें। धन्यवाद।